नमस्कार, मैं हूं Bharat Mishra, INDIAN CITIZENTV के इस खास कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हमारा स्वागत है। आज का हमारा एक सवाल है कि लॉकडाउन के पहले जब लॉकडाउन आया, कोरोना का समय आया, तो सरकार की तरफ से जो महागठबंधन की सरकार महाराष्ट्र की सत्ता पर बैठी है, उसने एक आश्वासन दिया था पूरे के पूरे महाराष्ट्र की जनता को कि कोरोना के बाद जो भी बिजली के बिल आए हैं उनमें या तो उनको भारी छूट दी जाएगी या तो फिर उनको अच्छी खासी रियायत दी जाएगी। लेकिन अब लॉकडाउन का लक, वक्त लगभग जा चुका है, देश अनलॉक की स्थिति में आ चुका है और ऐसे में देश के उन तमाम व्यापारियों को सरकार से उम्मीद थी कि वो दीपावली के पहले या दीपावली के बाद उनको कम से कम इस छूट का तोहफा दे। लेकिन वारे सरकार, आप तो सरकार ही निकले, आप तो पलटी मार गए। सीधा सीधा कल परसों के बीच में सरकार के जो नितिन राउत है, जो मंत्री हैं, उन्होंने कह दिया कि वो किसी तरह की छूट नहीं देंगे, बल्कि जो बिजली के बिल आए हैं आपको वही देना पड़ेगा। मंत्री महोदय ने इसके पीछे बिजली कंपनियों के घाटे का भी एक अपना प्रश्न रखा, लेकिन सवाल तो ये भी उठता है कि ये कंपनियां लॉकडाउन के दौरान ही घाटे में नहीं आए, इसके पहले घाटे में आए हैं। बहरहाल मैं इस समय खड़ा हूँ भाईंदर में, ये इस-, इसको स्टील नगरी के नाम से जाना जाता है और अगर सरकार इस पे ध्यान देती तो मुझे लगता है कि ये एशिया की, कहने के लिए तो बहुत सारे लोग अपने विश्लेषणों में इस शब्द का प्रयोग करते हैं कि ये एशिया की सबसे बड़ी ये स्टील उद्योग की नगरी है, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि अगर सरकार ध्यान देती इस पे अच्छी तरह से तो वास्तव में यहाँ के जो व्यापारियों का खून पसीना और उनकी सूझबूझ है वो इसको बनाती। बहरहाल ये कहाँ है ये बाद में बात करेंगे, अभी मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहला मैं आपसे सवाल जान करूँगा कि आपकी इतनी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ चलती हैं, बिल कैसा आया आपका? लॉकडाउन के टाइम काम तो बंद था आपका, तो क्या बिल में आपका उसी तरह से हिसाब से बिल आया है, बिल कम आया है या फिर जैसा बिल आता था वैसा ही?
देखिए, बिल जैसा आता था वैसा ही आया, कुछ ज़्यादा ही लग रहा है, कम नहीं लग रहा है। सुनने में आया कि हर स-, और, और अदर स्टेट में इस चीज़ के लिए हेल्प किया गया है और इसको दिया गया है छूट, मगर यहाँ तो सिर्फ आश्वासन मिला है। और जब तक लगता है कि हमारी उम्र अब तैंतालीस चौवालीस साल की हो चुकी है, आज तक आश्वासन ही मिला है, इसके विश्वास तो कभी मिला ही नहीं है। और मैं उस सरकार से यही बोलना चाहूँगा कि आश्वासन को विश्वास में बदले।
विश्वास में बदलने की बात कर रहे हैं, लेकिन मंत्री महोदय ने साफ तौर पर कह दिया है कि कोई छूट नहीं मिलेगी, जो बिजली के बिल आपके आए हैं वही बिजली के बिल जमा होंगे। तो क्या लगता है कि सरकार इस तरह की बात क्यों कर रही है? सरकार को इस तरह की बात, पहले तो उन्होंने कहा था कि आपका बिल जम
सर, हमारा सोचना ऐसा है, जो अघाड़ी का सरकार है, जो शिवसेना का सरकार है, ये कांग्रेस जो मिलकर सरकार बनाई है, ये जनता को सिर्फ शोषण करने के लिए सरकार बना है। जब से ये सरकार बना है तब से जनता को किसी भी तरह का सहायता नहीं मिला है। उसे एक डर जैसा हो गया है, जिंदगी जीना जैसे लग रहा है बहुत भारी पड़ रहा है। अब ये कोरोना से कैसे जूझे हैं पब्लिक, वो सिर्फ एक पब्लिक को मालूम है। ये कोरोना को उन्होंने किस रूप से जनता पर में थोप दिया, क्या उनको सेंट्रल से मिला नहीं मिला, हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन आज जो ये बिजली का बिल थोपा जा रहा है, इससे हम और हमारे परिवार और हमारे ये समाज इस तरह से तकलीफ में है कि हमारे लाइट काट दिया जाता है। हमें, हम जब ऑफिस दौड़ के जाते हैं तो हमें बोलता आप इंस्टॉलमेंट में भरो। जब हमारा काम ही नहीं चला, जब हमारे पास कोई इनकम ही नहीं हुआ, तो हम इंस्टॉलमेंट में भी कहाँ से भरेंगे? हम निश्चिंत था, हम निश्चिंत था कि सरकार ने हमारा बिल को माफ करेगा।
क्या
अगर हमें ये आश्वासन नहीं दिया होता तो हम कहीं ना कहीं से कर्जा, ब्याम, रूम बेच करके हम जुगाड़ करते और मैं अपना बिल धीरे धीरे भर सकता था। लेकिन आज
मैं आऊँगा आपके पास, मैं आऊँगा। अभी ये स्थिति आ गई है कि, कि या तो आप तुरंत बिजली का बिल भरिए या तो फिर आपका मीटर कटेगा। तो किस तरह इस चीज़ को देखते हैं कि एकाएक कह देना और फिर एक एक कार्रवाई भी चालू, क्या आपके इस पूरे के पूरे इलाके में इस तरह की घटनाएं हो रही हैं कि लोग आते हैं सीधा एक नोटिस देते हैं और आपका भी मीटर काट देते हैं, उसके बाद फिर जो बिल है उसको भरने के लिए कुछ इंस्टॉलमेंट वगैरह की बात करते हैं?
सर, जब ये कोरोना काल चालू था तो मुख्यमंत्री साहब ने बहुत सारे आश्वासन दिए थे, बट कोई भी आश्वासन पे आज तक खरे नहीं उतरे हैं। और ये महाविकास आघाड़ी सरकार ने आश्वासन ही दी है और ये जनता की नहीं है, ये उद्योगपतियों की है, ये अडानी कंपनी से इनका टाइप है, ये द, उनकी दलाली की है। इन्होंने अब खुद पैसे लेके बैठ गए अच्छा खासा, उसके बाद जनता को थोप दिए कि बिल भरो, नहीं तो आठ दिन की नोटिस देते, उसके बाद लाइट बिल काट देते। अभी जनता क्या कर सकती है इसके ऊपर?
किस तरह देखते हैं आप ये जो बिल बढ़ के या जो बिल आए हैं उनको अभी भरना पड़ेगा तो उससे क्या असर पड़ेगा आप लोगों के इस रोजगार में क्या असर पड़ेगा, कैसे भरेंगे इस बिल?
अ, इतने दिन से तो जो सरकार बोल रही है बिल नहीं भरना था, बिल नहीं भरना था, बट काम भी तो नहीं था लोगों के पास, कैसे बिल भरेंगे वो लोग? कैसे मतलब आगे मतलब लोग कैसे करेंगे उस बिल को? तीस हज़ार, चालीस हज़ार, कोई अमाउंट फिक्स नहीं है उनका, थर्टी, फोर्टी या फिफ्टीन थाउजेंड, गरीब इंसान तो भर ही नहीं सकता है। दिन ब दिन उनका मतलब चार्जेस बढ़ते जा रहा है। वो बोले थे कम करेंगे, बट बिल्कुल कम नहीं हुआ है। और आगे भी मतलब लगता नहीं है वो कुछ करेंगे इस कोविड में। उनसे कोई हेल्प मतलब हेल्पफुल कोई सरकार है ही नहीं अपनी।
कितने के बिल आ रहे हैं, किस तरह के बिल यहाँ पे आ रहे हैं?
बिल तो बहुत ज़्यादा, कभी हज़ार आता था वहाँ बारह सौ, जो बारह सौ आता पंद्रह सौ, जो अनलिमिटेड बिल आ रहा है हद से ज़्यादा। जो कंपनी बंद है, फैक्ट्री बंद है, डबल डबल बिल भेज रहे हैं, वो रीडिंग के हिसाब से ही भेज रहे हैं, वो कभी भी उसमें कंसेशन कर ही नहीं रहे, यही कर रहे हैं।
अब यहाँ के व्यापारियों के सामने एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि लॉकडाउन के दौरान पूरी तरह से ये कंपनियाँ बंद थी। अब लेकिन बंद होने के बाद भी लॉकडाउन का और कोरोना के डर की वजह से बिजली विभाग के जो कर्मचारी थे वो यहाँ पर मीटर या रीडिंग लेने के लिए ग्राउंड पे नहीं आए, बल्कि उन्होंने अपने मन से जो पिछले पिछले समय के जो मीटर थे उन्हीं की रीडिंग को लगभग लगभग उन्होंने एक कर दिया और अब वही बिल जो बढ़ के आ रहे हैं वो ये पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार की बात नहीं, मेरे पास कई ऐसे बिल आए हैं जिनमें चार चार, साढ़े चार चार लाख रुपए तक के बिल आए हैं। तो व्यापारी कम से कम व्यापारी तो चाहते थे कि उनको छूट मिलेगी, अब छूट की जगह ये ये आलम है कि उनको मिश्रा जी छूट तो मिली नहीं, बल्कि लॉकडाउन का भी पूरा का पूरा पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये छोटे व्यापारी हैं यहाँ, बहुत बड़े व्यापारी नहीं, तो इससे किस तरह का असर पड़ेगा आप लोगों के कामकाज में और सरकार के इस वादा खिलाफी के विषय में आपका क्या कहना है?
मेरा सर ये बोलना है कि सिर्फ पब्लिक ही आवाज़ उठाए ऐसी बात नहीं है। आप पत्रकार वर्ग हैं, आप चौथा स्तंभ कहे जाते हैं देश के, तो आप लोग में भी ये चीज़ की जागरूकता लानी चाहिए कि सरकार सुने, आपकी बात क्यों नहीं सुनी जाएगी, सुनी जाएगी। एक आम पब्लिक की जो आवाज़ है, आम पब्लिक की आवाज़ एक आम जगह तक ही रहती है। आप चौथे स्तंभ है, आप लोग के माध्यम से मैं बोलना चाहता हूँ कि इस मुहिम को आप चलाइए, ज़ोर शोर से चलाइए। सरकार किसी की भी हो, केंद्र हो या राज्य हो, आश्वासन के सिवा और भाषण के सिवा आज तक कुछ मिला नहीं पब्लिक को, इतिहास गवाह है। तो इस चीज़ को खाली एक मुद्दा लाइट बिल ही नहीं है, महंगाई है, लाइट बिल है, बेरोजगारी है, काम धंधे में तकलीफ है। अब ये बिल भरा कैसे जाए, ये बहुत बड़ी समस्या हम लोग के साथ खड़ी है।
चौथा स्तंभ अपनी आवाज़ उठाता है, लेकिन कभी-कभी चौथे स्तंभ की आवाज़ को दबाने के लिए भी तमाम तरह के हथकंडे अपनाए जाते हैं। बहरहाल ये आज से नहीं होता है, ये बहुत समय से होता आया है। और जहाँ तक चौथे स्तंभ की आवाज़ उठाने की बात है तो हम तो आवाज़ उठा ही रहे हैं। सोमवार से भारतीय जनता पार्टी भी इस मामले को लेकर सड़क पर उतर रही है, मनसे भी इस मामले को लेकर सड़क पर उतर रही है और तमाम तरह के जो राजनीतिक दल हैं वो भी इस चीज़ को लेकर सड़क पर उतर रहे हैं। यहाँ तक कि जो महागठबंधन की सरकार है उसके घटक दलों के बीच में ही ये सहमति नहीं, तो आप इस समय सरकार से क्या कहना चाहेंगे अपने इन बिजली के?
सरकार से कुछ भी कहने का कोई मतलब नहीं है। इसके पहले बीजेपी की सरकार थी, तभी भी लाइट बिल का यही समस्या था। कितनी बार वहाँ पे आंदोलन किया गया और कितनी बार वहाँ पे तोड़फोड़ हुआ, सब कुछ हुआ, उसके बावजूद कोई उसका रिप्लाई होता नहीं है। खाली आंदोलन करके आदमी जाके अपना फ़ोटो खिंचवाता है और पेपर में डाल देता है कि मैंने ये किया, लेकिन उसके रिजल्ट आज तक कुछ आया नहीं।
आप तो अभी कह रहे थे कि अगर आवाज़ उठाओगे तो आवाज़ सुनी जाएगी, लेकिन भाई साहब तो बोलते हैं कि आंदोलन के बाद भी कुछ नहीं सुना। तो किस तरह के आंदोलन आप लोगों ने इससे इससे पहले किस तरह के आंदोलन आपने इस चीज़ को लेके किए थे?
आंदोलन
क्या कुछ आपने अपनी आवाज़ उठाई?
सर बात ऐसी है कि आंदोलन की जो बात है, आंदोलन की सही परिभाषा ये राजकारण लोग ने उसको है ना विरोध के पक्ष में लेके कर रहे हैं। एक्चुअल जो आंदोलन का जो मतलब है ना, वो चीज़ से सब परे हो गए हैं। आप विरोधी पक्ष हैं, आप आवाज़ उठाएंगे, जायज़ हो नाजायज़ हो, आपका पक्ष की मामला होती है। जायज़ बात को लेके लोग उतरे, ये मेरा कहना है।
एक टाइम मुंबई की जो राजनीति थी, पूरे मुंबई की राजनीति तो इन्हीं तरह की, इसी तरह की फैक्ट्रियों के इर्द गिर्द घूमा करती थी। परेल, लोअर परेल, दादर के इलाके को गिरनी गांव के नाम से जाना जाता था और एक वक्त ऐसा आया कि मुंबई नहीं पूरे महाराष्ट्र की राजनीति में इन मजदूरों ने अपनी जिस तरह की उपस्थिति दर्ज कराई है उससे कई सरकारें तक अस्थिर हो गई हैं। बहरहाल आपसे मैं एक बात ये जानना चाहता हूँ कि अगर सरकार को भरना ही है, अभी ये बिल आ ही गया है, भरना ही है, तो आपका क्या कहेंगे, किस तरह भरेंगे बिल और किस तरह की आप यहाँ पे देखते हैं, लोगों को भी देखते हैं, लोग बंद था इतने दिन, किस तरह की परेशानियाँ होंगी लोगों के सामने?
देखिए, भरना पड़ेगा तो बहुत सारी परेशानियाँ तो बहुत बड़ी है। अगर जब मजबूर कर देंगे तो किसी तरह से तो भरना ही पड़ेगा, किसी से कर्जे ले या कुछ भी करे। यहाँ तक कि पगार नहीं दिया जा रहा है मगर लाइट बिल भरना है। मजदूर को खाना नहीं मिले मगर अदानी का लाइट बिल भरना जरूरी है, क्योंकि लाइट बिल काट दिया जाएगा। इसके चलते कुछ वर्करों का भी है कि पगार रोक दिया गया। अब इसके लिए सरकार सुने, सरकार बगैर सुने क्या कर सकते।
आप कह रहे थे कि कुछ इस तरह के मीटरों को काटने की कार्रवाई हो रही है, किस तरह की कार्रवाई अडानी कंपनी की तरफ से किया जा रहा है जो लोग बिजली का बिल नहीं भर पा रहे हैं, और क्या कुछ किस्त वाइज भी सहूलियतें कंपनी की तरफ से दी जाती है उपभोक्ताओं को?
सर, किस्त के लिए उन्होंने आठ दिन का पंद्रह दिन का टाइम दे रहे हैं। जहाँ पर मैं पचास हज़ार बिल आ गया, जहाँ पर मैं चालीस हज़ार बिल आया, एक घर का जहाँ पर मैं पंद्रह हज़ार बिल आ गया है, वो आदमी आठ दिन में और दस दिन में इसको किस्त नहीं बोला जाता है। किस्त उसको बोला जाता है कि जो बिल आ रहा है वो भरा जाए, अभी का बिल, पीछे का बिल का हज़ार रुपया महीना भरा जाए या पाँच सौ रुपया महीना भरा जाए, वो किस्त को पब्लिक समझ सकता है। आज जैसे इन्होंने बताया एक कंपनी के बारे में, वर्कर को खाना नहीं मिलेगा, सेठ समझा ले रहे हैं, उसको बिजली बिल भरना ही है उसको। तो ये सारे परेशानी एक जनता को हो, एक कामगार को हो, इतना बड़ा अदानी कंपनी है, उसको इस पर ध्यान देना चाहिए कि जो कम से कम पेमेंट में काम करने वाले हैं, बच्चे वर्कर लोग काम करते हैं, उसका घर परिवार कैसे चलेगा? अगर वो कंपनी को सता रहे हैं, वो कंपनी जो है वर्कर को सता रहा है। इसी तरह से हम निवेदन करेंगे सरकार से कि कंपनी से बात करे और इस हिसाब से सोल्यूशन दे कि गरीब जनता को तकलीफ ना हो और लाइट बिल भरने का एक नया रास्ता सुझाव बनावे जिससे कि सही ढंग से भरा जा सकता है और सही ढंग से जिया जा सकता है।
कंपनी मालिक ये नहीं चाहते हैं कि उनको पूरी के पूरे बिजली के बिलों में पूरी हंड्रेड परसेंट छूट दे दी जाए, लेकिन कंपनी के जो फैक्ट्री के मालिक हैं वो ये ज़रूर चाहते हैं कि जितने दिनों तक उनका कामकाज बंद था उतने दिनों के जो बिल भेजे गए हैं उनको सुधारा जाए और उनमें उनको रियायत दी जाए। बहरहाल यहाँ के जो व्यापारी हैं, जो यहाँ के फैक्ट्री मालिक हैं, वो हर तरह से निराश हैं। आंदोलनों पे भी अब लगभग लगभग उनका विश्वास नहीं बचा है। उनका ऐसा मानना है कि उनको लेकर के कई तरह के आंदोलन तो किए गए, लेकिन किसी भी आंदोलन का कोई नतीजा नहीं निकला। बहरहाल यहाँ के व्यापारी और यहाँ के फैक्ट्री मालिक सरकार से केवल इतना ही अनुरोध करते हैं कि वो अपने फैसले पर एक बार फिर से पुनर्विचार करे और अगर वो पुनर्विचार करके इन इन फैक्ट्री मालिकों को कुछ राहत देती है तो उससे पूरी की पूरी जो इनका सिस्टम है, चाहे इनके मजदूरों को वेतन देने का काम हो या फिर इनको अपनी कंपनी की जो घाटे हुए हैं, जो तमाम तरह की रुकावटें आई हैं, उनको ठीक करने में मदद मिलेगी। बहरहाल इस मामले को लेकर के राजनीति होना तय है। भारतीय जनता पार्टी ने ये घोषणा कर दी है कि सोमवार से वो पूरे महाराष्ट्र में बिजली के बिलों की होली जलाएगी। वहीं मनसे ने भी एक तरह से अपनी तरफ से चेतावनी दिया है, लेकिन एक बात, सबसे बड़ी बात जो यहाँ के फैक्ट्री मालिक कह रहे हैं, वही मैं भी सोच रहा हूँ कि आंदोलनों से हासिल क्या होगा, क्या आंदोलनों के बाद बिजली का बिल माफ़ हो जाएगा या फिर ये आंदोलन भी किसी की राजनीति के ऊपर जाने की मात सीढ़ी साबित होंगे। बहरहाल आज के इस कार्यक्रम में इतना ही। फिर से अगले दिन किसी और जगह पर एक नए चौपाल के साथ लोगों के एक नई समस्या के बाद फिर से मुलाकात होगी। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।